बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थर्मल न्यूट्रॉन मॉडरेटर की हम बात कर रहे थे। मॉडरेटर जो है वो यूज़ होता है स्कैटर करने के लिए Neutrons को, और उसके कौन कौन से हो सकते हैं? एक तो H two O, D two O, graphite, beryllium and beryllium oxide, ये यूज़ होते हैं। The low energies they reach are those that put them in thermal equilibrium with the molecules of the medium they are in. जिस मीडियम वो होते हैं उसके साथ थर्मल एक्विलिब्रियम में उसको रखें, लो एनर्जी के, कि जो थर्मली। यानी उनकी स्लो न्यूट्रॉन वो थर्मल न्यूट्रॉन वो होते हैं जिनकी एनर्जी उनके करीबी जो जिस इन्वायरमेंट में मौजूद हैं उस एनवायरनमेंट में जो एटम की एनर्जी है ना उसके इक्वल आ जाए, तो वो थर्मल एक्विलिब्रियम इस तरह बना लें, उसे कहते हैं थर्मल न्यूट्रॉन। और ऑब्वियसली इनकी एनर्जी उससे काफ़ी कम होगी। और ये कितनी होती है, ये एक, ये एक टेबल है, इसमें ये वाली एज ए एवरेज स्टैंडर्ड लिया जाता है कि 20 डिग्री सेंटीग्रेड पे जो इसकी स्पीड होगी वो 2200 मीटर पर सेकंड होगी और करस्पॉन्डिंग एनर्जी जो होगी वो point zero two five two होगी इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये आपके थर्मल न्यूट्रॉन की स्टैंडर्ड तौर पे लेते हैं। बाकी ये प्रोबेबिलिटी है, बाकी भी हो सकती हैं, बट ये स्टैंडर्ड के तौर पे लिया जाता है। बाकी ये क्रॉस सेक्शन की इसमें बताया है और यहाँ एक उसने यूनिट बताया है कि इफेक्टिव बारन होता है यूनिट इसका, इफेक्टिव एटॉमिक एरिया जो है उसका। ये चीज़ें हैं। अच्छा, ये सारी बताने के बाद अब हम आ जाते हैं अपने दूसरे टॉपिक पे जो कि मेन था, वो है fission reactor types. Fission reactor में उसने ये कहा है कि इनरिचमेंट की रिएक्टर कोर हमने बनानी है, उस पर क्या फ़र्क है। उसमें पहले उसने ये समझाने की कोशिश की है कि एक जब रिएक्शन हो रहा होता है जैसे यू टू थर्टी फाइव के साथ, तो एक इशारिया one point four seven neutron से ज़्यादा न्यूट्रॉन को लॉस नहीं होना चाहिए फिशन रिएक्टर। अगर ये लॉस होगा तो वो डिके कर जाएगा, ख़त्म हो जाएगा वक्त के साथ साथ। ये लॉस होने की दो वजूहत होती हैं, नॉन फिशन अब्जॉर्प्शन ऑफ, मतलब न्यूट्रॉन जो है वो अब्जॉर्ब हो जाए नॉन फिशन अब्जॉर्प्शन में, और वो कहाँ कहाँ हो सकता है। अब मैंने जैसे बताया कि कोर के अंदर डिफरेंट चीज़ें होती हैं जिसमें स्ट्रक्चर मटेरियल आ गया, ठीक है, वो ऑब्वियसली कोई और चीज़ होती है, फिशन मटेरियल नहीं होता। कूलेंट चैनल वाल हैं, जिस कूलेंट की जो चैनल वाल हैं जिसमें कूलेंट होता है, वो फ्यूल क्लैडिंग के ऊपर जो कोटिंग हुई होती है फ्यूल की वो आ जाती है, कूलेंट आ जाता है बताते खुद, मॉडरेटर आ जाता है, फ्यूल मटेरियल इटसेल्फ, लेकिन जो फिशनेबल नहीं है। तो ये जो है, ये नॉन फिशन अब्जॉर्प्शन यहाँ यहाँ हो जाती है। अब्जॉर्प्शन होने से होगा क्या कि न्यूट्रॉन तो इसने अब्जॉर्ब कर लिया, आगे जो है प्रोसेस जारी रखने के लिए फर्दर न्यूट्रॉन नहीं मौजूद होते और इस तरह डिके कर जाता है। दूसरा ये है कि जो न्यूट्रॉन है वो लीक कर जाने, अगर आपका रिएक्टर जो है उसका सरफेस एरिया ज़्यादा है, वॉल्यूम कम है, तो वो लीक करने के चांस बढ़ जाएंगे। अब यहाँ इसने ये एग्जांपल एक ली है कि फ़र्ज़ करें हमारे पास 110 न्यूली बॉर्न न्यूट्रॉन हैं, उसमें से 10 जो हैं वो लीक कर जाते हैं, तो बाकी जो 100 रहेंगे वो वो सिर्फ और सिर्फ क्या करेंगे, स्कैटर्ड होंगे या रेडियो एक्टिव कैप्चर होगा या फिशन होगा, बस इसके अलावा कुछ नहीं होगा। वेरिएबल हंड्रेड जो न्यूट्रॉन रहेंगे उसमें से ये। अब फर्दर उसने ये कहा कि एवरेज एनर्जी जो होती है वो टू मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है, तो एवरेज एनर्जी की बात की है, और टू थर्टी एट में जो ये एरिया है वो पॉइंट फाइव थ्री है, ये उसी का, यानी जब टू मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट है तो उस वक्त इसका फिशन क्रॉस सेक्शन एरिया जो है पॉइंट फाइव थ्री बैरन है, ये इसका यूनिट है। लेकिन अगर एनर्जी कम होगी तो ये फर्दर कम हो जाएगा इसका चांस, ठीक है, प्रोबेबल एनर्जी कम होगी तो मज़ीद कम हो जाएगा, जिस जिस जिसका मफहूम ये हुआ कि हंड्रेड में से सिर्फ two point four seven neutron जो हैं वो ही प्रोड्यूस होते हैं। और ये अभी सिर्फ मैंने नेचुरल यूरेनियम के माहौल की बात की है। अच्छा, अगर नेचुरल यूरेनियम जो है, ये पीछे ग्राफ ग्राफ उसमें एक हाई एनर्जी है, दरमियान में रेजोनेंस है और लेफ्ट साइड पे जो है ना वो स्लो न्यूट्रॉन है। तो वो ये कह रहा है कि इस इस पैराग्राफ में वो ये कह रहा है कि हाई से उसमें जाने के लिए उन्हें दरमियान में अब्जॉर्प्शन वाला करना पड़ता है और, और बहुत कम होते हैं, प्रैक्टिकली कोई भी नहीं होता जो उस अब्जॉर्प्शन एरिया को करे, या ये कह लें स्लो स्लो न्यूट्रॉन कोई नहीं बनता, तो ये डिके कर जाता है। अच्छा, अब इसमें अभी तो उसने नेचुरल की बात की थी, अब ये कि मॉडरेटर हम यूज़ करते हैं, लेकिन मॉडरेटर हम होमोजीनियस यूज़ करते हैं, होमोजीनियस एक जैसा। इसमें होगा ये कि आपके पास इन लंप फॉर्म में यानी कंपैक्ट मास की फॉर्म में यूरेनियम मौजूद है, उसको आप होमोजीनियस लेकिन स्कैटरिंग मॉडरेटर ले लेते हैं। कुछ न्यूट्रॉन जो हैं वो रेजोनेंस एनर्जी रीजन जो you to thirty eight का है उसकी वजह से उसमें स्लो डाउन हो जाएंगे। You thirty eight की वजह से क्या होगा कि रेजोनेंस एनर्जी को कुछ अब्जॉर्ब करके जाएंगे, लेकिन वो जो थर्मल एनर्जी जो करेंगे यानी स्लो न्यूट्रॉन जो थर्म थर्मल एनर्जी तक पहुंचेंगे, वो ये जो two forty two point four seven था इस इसमें से भी सिर्फ एक जो है वो जाएगा। तो हंड्रेड के मुकाबले में one O by two point four seven जो है ना वो जाएंगे, और वो बहुत कम है, जिसकी वजह से ये रिएक्शन डिके कर जाता है। इसी वजह से हम होमोजीनियस मॉडरेटर रिएक्टर नहीं बनाते, हम बनाते हैं Heterogenous. Heterogenous में क्या होता है कि छोटे छोटे अलग अलग सब डिवाइड होते हैं।
कोई यूरेनियम जो है वो लम्प्ड फॉर्म में नहीं है हेट्रोजीनियस में। तो हमें क्या करना है, क्रिटिकल या जो है ना चेन रिएक्शन जो है ना उसको जारी रखना होता है। और क्रिटिकलिटी रखने के लिए तीन किस्म के रिएक्टर आते हैं, एक बिल्डिंग दी Heterogenous reactor, दूसरा इनरिचिंग दी फ्यूल, तीसरा बोथ। तो इसमें से हेट्रोजीनियस आपने पूछा था, उस पर हम आते हैं हेट्रोजीनियस। अब ये जो पीछे मैंने बताया वो सारा इस समझाने के लिए था कि Heterogenous reactor में बेसिकली हो क्या रहा है। अगर नेचुरल यूरेनियम जो है या लो इनरिच फ्यूल, ये दोनों एक जैसा बिहेव करते हैं, यानी कोर की बनाने के लिए, रिएक्टर बनाने के लिए, डिज़ाइन के लिए अगर समझा जाए तो नेचुरल यूरेनियम या लो इनरिच एक ही कैटेगरी में आ जाते हैं। ये क्या होता है, the fuel must be subdivided into separate fuel elements in the form of pins. Heterogeneous होने की वजह से अब फ्यूल एक जगह लम्प्ड नहीं है, बल्कि छोटी छोटी पिन्स में, रॉड में, प्लेट में, हालो सिलेंडर में, पैलेट, स्फेयर वगैरह में डिवाइड होता है। इस वजह से Heterogenous कहते हैं। These are place in the core, इसको कोर में रखते हैं हम, विथ स्पेस बिटवीन देम, इनके दरमियान स्पेस होती है और उसके दरमियान जो है ना मॉडरेटर होता है, यानी ये जो पिन्स या जो भी चीज़ें हैं इनके दरमियान में वो होता है, मॉडरेटर होता है, इसीलिए Heterogenous reactor कोर कहते हैं। अच्छा, क्योंकि एलिमेंट जो है वो रिलेटिवली थिन होते हैं, बारीक होते हैं एलिमेंट, जो न्यूली बॉर्न फिशन न्यूट्रॉन होगा ever near the center of the element has a good chance of escape before attaining resonance energy because of the low fuel scatter cross section. तो उसके एस्केप करने के चांस बढ़ जाएंगे। And the short distance it has to travel to, इसको कम डिस्टेंस ट्रैवल करना, get out of the element. A distance that is short compared with the neutron mean free path for scatter in the fuel. Fuel में स्कैटर होने की निस्बत वो एलिमेंट के अंदर स्कैटर हो जाएगा, यानी बाहर जाने के बजाय वो एक और किसी और एलिमेंट के अंदर ही किसी और एटम के साथ होगा। This neutron spend the resonance energy period outside the fuel element. अब ये वाला न्यूट्रॉन जो है वो resonance energy period outside the fuel element निकाल करता है एंड एस्केप रेजोनेंस कैप्चर, तो और रेजोनेंस कैप्चर नहीं होता। Once in the moderator the neutron becomes thermalized in a few collisions. अगर मॉडरेटर के अंदर न्यूट्रॉन थर्मलाइज हो जाए कुछ कोलिजन के बाद, when it re-enter the fuel, जब वो दोबारा फ्यूल में दाखिल होगा, at thermal energies the probability of fission U two thirty five का फिशन होने की, अब क्योंकि उसकी जो थर्मल एनर्जी है वो कम है, रेजोनेंस वाला पीरियड वो गुजार चुका है, उस उसमें वो कैप्चर नहीं हुआ। अच्छा, अब नहीं हुआ, एक दो उसके कोलिजन के बाद, मॉडरेटर से एक दो कोलिजन के बाद अब वो थर्मलाइज होने के चांस हैं। जब अब थर्मलाइज हो गया, थर्मलाइज होके वो फ्यूल के अंदर जब इंटर करेगा तो फिर क्या होगा कि प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी कि नॉन फिशन की बजाय फिशन की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी by U two thirty five.
And a chain reaction, और इस तरह एक चेन रिएक्शन पॉसिबल होता है। Actually some resonance absorption is unavoidable, कुछ ना कुछ रेजोनेंस अब्जॉर्प्शन असल में होती भी है, यानी अगर, क्योंकि हंड्रेड परसेंट आप कंट्रोल नहीं कर सकते, आपके पास कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं होता, but not enough to adversely affect neutron economy. लेकिन न्यूट्रॉन बनने की, यानी अगर हंड्रेड थे तो बाद में उसको चेन रिएक्शन के लिए हंड्रेड चाहिए, या यानी उसकी जो इकोनॉमी है जितने होने चाहिए फर्दर चेन रिएक्शन को, वो इफेक्ट एडवर्सली इफेक्ट नहीं होता। Also some fission of U two thirty eight by high energy neutron occur in the in a heterogeneous reactor. इसकी भी फिशन होती है U thirty five high energy neutron की वजह से Heterogenous reactor में। सम नॉन फिशन अब्जॉर्ब, इस वजह से भी फिर न्यूट्रॉन आएंगे ना और वो फिर डिके नहीं होगा। Some non fission absorption by U thirty eight result in the production of plutonium. अच्छा, अगर फ़र्ज़ करें नॉन फिशन हुई है, U thirty eight two thirty nine पे पहुंच गया, यानी प्लूटोनियम बन गया, तो प्लूटोनियम बताते खुद एक फिशन आइसोटोप है। तो इस तरह यानी ये वाला जो अगर नॉन फिशन हुआ भी था तो फर्दर ये जिसमें कन्वर्ट हुआ वो फिशनेबल आइसोटोप है, तो इससे क्या होगा कि आपका चेन रिएक्शन मिल जाएगा। और प्लूटोनियम जो है ये इसको मॉडरेटर ये फास्ट न्यूट्रॉन से, से प्रोसेस होता है, प्रोसेस ऑफ।